Hello friends, welcome to my channel, welcome to Finacle 10 tutorial. दोस्तों, अगर किसी अकाउंट में गलती से कुछ क्रेडिट हो जाता है, कहीं से अगर फ्रॉड ट्रांजैक्शन का फंड आ जाता है, या कहीं से आपको कोई कस्टमर ने कंप्लेन किया है कि भैया ये फंड जो है मेरा नहीं है, कहीं से फ्रॉड ट्रांजैक्शन हुआ है, तो आपको क्या करना है, फंड को ब्लॉक करना है। तो फंड को ब्लॉक कैसे करेंगे, फंड को लीन कैसे करेंगे अकाउंट के साथ, कैसे आप उसको एंट्री करेंगे, क्या मेनू है, क्या क्या स्टेप आपको फॉलो फॉलो करना है, इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और जो लोग मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, kindly subscribe my channel immediately, क्योंकि सब्सक्राइबर भी बढ़ता रहे और चैनल भी चलता रहे। तो ऊपर में टाइप करना पड़ेगा HALM, ये है मेनू। गो बटन क्लिक कीजिए, एक पेज ओपन हो गया है। ज़्यादा फील्ड आपको एंट्री नहीं करना है, बहुत ही छोटा मोटा यहाँ पे कुछ एंट्री करना है। तो चलिए देखते हैं क्या एंट्री करना है। फंक्शंस, फंक्शंस में क्लिक करेंगे, ड्रॉप डाउन बॉक्स देखिए बहुत सारा ऑप्शन है, ऐड मॉडिफाई करके बहुत सारा ऑप्शन है, डिलीट भी ऑप्शन है, कैंसिल भी ऑप्शन है, तो बहुत सारा ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ऐड जो है, ऐड में क्या होता है, अगर किसी कस्टमर का अकाउंट में आप पहली बार लीन कर रहे हो तो ऐड ऑप्शन सिलेक्ट करना है, सीधा बात है। अगर लीन मार्क कर चुके हो एक अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट, आपको दूसरा अमाउंट लीन मार्क करना है सेम अकाउंट में, तो आपको मॉडिफाई ऑप्शन सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे एक जस्ट एग्जांपल दिखाता हूँ। मुझे पहली बार एक्चुअली अकाउंट को लीन करना है एक अमाउंट, तो ऐड ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया। फिर अकाउंट आईडी के जगह में आपको अकाउंट नंबर देना है। मॉड्यूल टाइप, मॉड्यूल टाइप में आप सर्चर में जाओगे तो बहुत सारा ऑप्शंस मिलेगा। अब मान लीजिए मैं एक गलती से एक ऑप्शंस मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो यहाँ पे देखिए एक एरर मैसेज आ गया है। मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया था ड्यू टू पुल स्वीप्स, तो यहाँ पे मैसेज आ गया है only the module type user lien is supported for the add functions code. तो यूजर डिफाइंड मुझे सिलेक्ट करना है, मैंने यूजर डिफाइंड सिलेक्ट कर लिया। तो फाइनल देख लीजिए, ऐड ऑप्शन सिलेक्ट किया फंक्शंस में, अकाउंट नंबर दे दिया और मॉड्यूल टाइप में यूजर डिफाइंड सिलेक्ट कर लिया। आप गो बटन क्लिक कीजिए। गो बटन क्लिक करने के बाद देखिए पेज ओपन हो गया है। इस पेज में आपको अमाउंट, रीजन ये सब देना है। तो बाय डिफॉल्ट जो है न्यू लीन अमाउंट जो है यहाँ पे ज़ीरो रहेगा, तो आपको यहाँ पे मॉडिफाई करना है। तो यहाँ पे मैं एग्जांपल दिखा रहा हूँ, एक लाख का ऐसा ट्रांजैक्शन हुआ है जो गलती से जो ओरिजिनल अकाउंट है उसके उस अकाउंट में क्रेडिट ना हो के दूसरा अकाउंट में क्रेडिट हुआ था। तो जो दूसरा अकाउंट में गलती से क्रेडिट हुआ है उसको मुझे लीन मार्क करना है, क्योंकि अभी तो जानते हैं कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस में बहुत सारा फैसिलिटी अभी हो गया, अभी एसएमएस मिल जाता है कस्टमर को।
अभी नेट बैंकिंग कस्टमर के पास है, अभी मोबाइल बैंकिंग कस्टमर के पास है। तो अगर गलती से किसी अकाउंट होल्डर के पास एक लाख अमाउंट चला जाता है, उसके पास अलर्ट मैसेज जाएगा और वो अगर सोचेगा नहीं ये फंड मेरा नहीं है, वो क्या करेगा, तुरंत उसको यूटिलाइज करना ट्राई करेगा। तो उसको रोकने के लिए आपको ये लीन मार्क जरूरी है। तो मैंने यहाँ पे अमाउंट पे वन लाख वन लाख यहाँ पे डाल दिया है और यहाँ पे लीन रीजन में मैंने फाइव टाइम्स नाइन यहाँ पे डाल दिया है। ये एक्चुअली अदर्स एक रीज़न है, मैं दिखाता हूँ। सर्चर राइट साइड में जो सर्चर है उसको क्लिक करने से आपको बहुत कुछ मिलेगा, ऑप्शंस मिलेगा, आप सही ऑप्शन डाल सकते हो। नोट्स में आपको लिखना है कुछ, अगर मेमोराइज करना है तो रॉन्गली क्रेडिटेड, रॉन्गली क्रेडिटेड या जो भी रीज़न है वो नोट्स में आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे देखिए क्या-क्या रीज़न है, बहुत सारे रीजंस है। Collateral security, security deposit, external reason, internal reason, जो ऑप्शन सही है वही ऑप्शंस डालना है। अब क्या करना है, अगर दूसरा अमाउंट आपको ऐड करना है तो ऊपर में देखिए ऐड ऑप्शंस है, वहाँ पे जाइए। वहाँ पे जाने के बाद आपका सेम पेज ओपन होगा। यहाँ पे मान लीजिए फाइव थाउजेंड का मुझे दूसरा अमाउंट यहाँ पे देना है, तो न्यू लीन अमाउंट के जगह में मैंने फाइव थाउजेंड डाल दिया। फिर सेम चीज़ सर्चर में जाइए, जो एलिजिबल लीन रीज़न है उसको सिलेक्ट कीजिए। मैंने यहाँ पे five times nine that is the other reason जो होता है वो मैंने सिलेक्ट कर लिया। और नोट्स में आप डाल दीजिए रॉन्गली क्रेडिटेड एनईएफटी, जो भी रीज़न है पर्टिकुलर रीज़न वो डालना है। वो डालने के बाद सबमिट बटन क्लिक कीजिए तो पर्टिकुलर अमाउंट वन लाख या फाइव थाउजेंड जो भी अमाउंट रॉन्गली क्रेडिट हुआ है दूसरा अकाउंट में, वो क्या, क्या होगा, वो उस कस्टमर पार्टी जो है वो यूटिलाइज नहीं कर पाएगा। तो how to lien mark, how to lien a particular amount to a particular account. Hope you understand, hope you like the video friends, and if you like the video then don't forget to subscribe my channel, like, share and comment. Thank you.